हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है एक नए वीडियो में। आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ OPPO A17K में किस तरह से आप अपने डिस्प्ले पे अपना नाम लिख सकते हैं। जब भी आपका मोबाइल लॉक हो जाएगा तो आपके डिस्प्ले पे शो करेगा। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं और डिटेल में आपको बताते हैं किस तरह से आपको डिस्प्ले पे अपना नाम लिखना है।
दोस्तों आप अभी मेरे स्क्रीन पे देख रहे हैं किस तरह से कलर दिखाई दे रहा है, किस तरह से सेट हो गया है। तो दोस्तों सेम आपके मोबाइल पे भी ऐसे ही शो करेगा। तो आप एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए और इस तरह से सेटिंग कर लीजिए, फिर आपको अपनी स्क्रीन पे ये सब दिखाई देगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोहित जायसवाल, आप देख रहे हो Technical RjM. दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं always on display, यानी कि जब भी आप मोबाइल लॉक करके रख देते हो तो आपकी स्क्रीन पे आप चाहते हो कि टाइम दिखाई दे, आपकी बैटरी दिखाई दे, कितना परसेंट चार्ज है, या आप अपने मोबाइल की स्क्रीन पे चाहते हो टाइम डेट ये सब दिखाई दे। स्क्रीन लॉक होने के बाद, स्क्रीन बंद होने के बाद भी आपकी स्क्रीन पे ऑलवेज ऑन हो रहे। तो इसके लिए आपको ये ऐप डाउनलोड कर लेना है जिसका नाम है, इसका रेटिंग देख लीजिए, रेटिंग 4.2 का रेटिंग है और इसका नाम है A O A always on display. तो प्ले स्टोर से दोस्तों आपको क्या करना है, एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है। और जैसे आपके मोबाइल में डाउनलोड हो जाता है, डाउनलोड होने के बाद दोस्तों दो चार परमिशन का ऑप्शन आता है, तो आपको क्या करना है, परमिशन दे देना है। परमिशन देने के बाद कुछ सेटिंग है वो मैं आपको बता देता हूँ किस तरह से आप सेटिंग कर सकते हैं। जैसे आपका मोबाइल अगर बंद करते हो, अगर आप कोई नाम लिख के रखना चाहते हो, अपना नाम लिखना चाहते हो स्क्रीन पे, तो आपका नाम दिखाई देगा। अगर उस नाम का कलर अलग-अलग चेंज करना चाहते हो तो कर सकते हो। चलिए डाउनलोड हो गया, मैं इसको ओपन करता हूँ एप्लीकेशन को, और ओपन करने के बाद दिखाता हूँ किस तरह से आपको परमिशन देना है। तो चलिए हमारा एप्लीकेशन ओपन करता हूँ। यहाँ पे एक्सेप्ट पे ओके कर देना आपको। चलिए हमने एक्सेप्ट पे एक बार क्लिक करता हूँ। चलिए हमने क्लिक कर दिया, फिर यहाँ पे अलाउ कर देना है आपको। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, अलाउ कर देता हूँ। अलाउ करने के बाद ये सीधे आ जाएगा आपके एप्लीकेशन वाला ऑप्शन में, जहाँ से आपको परमिशन देना है कि आप यूज कर सके। इस तरह परमिशन मैंने दे दिया। फिर से एक बार अलाउ मांग रहा है, तो चलिए हम नोटिफिकेशन के लिए, तो यहाँ पे एक बार और आपको परमिशन देना पड़ेगा। चलिए यहाँ से भी हम नोटिफिकेशन वाला पे भी अलाउ कर दिए, ठीक है। यहाँ से दो जगह से हमने परमिशन दे दिया, इस तरह आपको भी दे देना है। चलिए आगे की सेटिंग आपको बताता हूँ। एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेते हो, सेम आपके मोबाइल में इस तरह का इंटरफेस आपको शो होना शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों जैसे आपको इस तरह का इंटरफेस चालू हो जाता है तो आपको क्या करना है, सबसे ऊपर दिया है सर्विस, तो आपको सर्विस पे क्लिक करना है। तो देख रहे हैं दोस्तों सर्विस में क्या क्या ये सब ऑप्शन दिया है। ये सारे सर्विस जैसे दिया है दोस्तों आपको ऐसे ही सेम ही रहने देना है, कुछ भी इसमें चेंजिंग नहीं करना है। चलिए दूसरा दोस्तों दे दिया है वॉच, वॉच फेस कस्टमाइज। तो दोस्तों चलिए दूसरे वाले ऑप्शन पे हम क्लिक करते हैं। तो आपको दूसरे वाले ऑप्शन पे क्लिक करके अंदर आ जाना है। तो यहाँ पे दिया इसका साइज, आप जो आपके मोबाइल के स्क्रीन पे मतलब जो घड़ी दिखाई देगा वॉच, उसकी साइज आप कितना बड़ा छोटा रखना चाहते हैं अपने हिसाब से आप एडजस्ट करके सेट कर सकते हैं। पहला हो गया। दूसरा दि-, दिखा रहा है दोस्तों यहाँ पे आपके घड़ी का कलर, आप कौन से घड़ी का कलर रखना चाहते हैं उस प्रकार से दोस्तों आप अपने घड़ी का कलर रख सकते हैं। जैसे चलिए हमने पहला नंबर पे क्लिक किया, पहला ही रहने देते हैं, ठीक है, ये पहला हो गया। और दूसरा आ रहा है दोस्तों जो आपकी मोबाइल में वॉच यानी कि घड़ी जो लिखा रहेगा एक घंटा, जैसे कि टाइम लिखा रहता है एक बज के पैंतीस मिनट, अगर वो टाइम का भी आप कलर चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे दिया ऑप्शन दोस्तों, यहाँ पे कलर आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। तो चलिए हम इसमें ग्रीन रखें, ग्रीन रहने देते हैं, ठीक है। ये तीसरा आता है दोस्तों मिनट, यानी कि मान लीजिए एक बज एक बज के पैंतीस मिनट हो रहा है, अगर उसका मिनट का कलर आप चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से आप अपने उस मिनट का कलर अपने हिसाब से एडजस्ट करके सेलेक्ट पे ओके कर देना है। ओके दोस्तों, इसके आगे दिया है सेकेंड, जो आपके मोबाइल में सेकेंड चलता रहता है उसका भी कलर आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं, जो भी कलर चाहेंगे वो आपकी स्क्रीन पे शो करेगा। दोस्तों यहाँ पे नीचे दिया है, इस पे आपको परमिशन दे देना है, फिर आपके मोबाइल में ये चालू हो जाएगा। फिर बैक आ जाते हैं, बैक आ जाने के बाद दोस्तों आपको ऊपर दिया है एक कॉल वाला और वॉच का। दोस्तों यहाँ पे ये सब घड़ी दिया हुआ है, इस तरह से आप अपने मोबाइल की स्क्रीन में सेट कर सकते हैं। पह-, पहला है, दूसरा है, नीचे आपको ये सब पेड है, ये सब में आपको पैसा भरना पड़ेगा, पर ये वाला घड़ी है फ़िलहाल दो फ्री है। तो चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद नीचे दे रहा है सेव का ऑप्शन, आप पे सेव पे क्लिक कर देना है। तो ये आपकी स्क्रीन पे ये घड़ी सेट हो गया और आपकी स्क्रीन, तो अगर आप अपना नाम लिखना चाहते हैं इसमें तो नाम भी आप कस्टमाइज कर सकते हैं।
जाना है नीचे, नीचे आ जाने के बाद यहाँ पे दिया है डिजिटल साइज। अगर डिजिटल साइज आप कम बेस करना चाहते हैं तो अपने हिसाब से आप डिजिटल साइज सेट कर सकते हैं। दूसरा दिया है ये आपको हॉर्स कलर, यानी कि उसका कलर आपको बताया था, उस तरह से आप अपने घंटे का यानी कि कितना घंटा कितना हो रहा है वो आप चेंज कर सकते हैं। फिर आपको नीचे आ जाना है, यहाँ पे दिया है ऑन स्क्रीन मेमो, यानी कि स्क्रीन पे आप जो भी अपना नाम लिखना चाहते हैं तो यहाँ से आप दोस्तों फिलहाल मैंने लिखा है Technical RjM. तो दोस्तों इस तरह आप अपनी जगह, इसके जगह पे आप अपना नाम लिख सकते हैं। जैसे आप अपनी स्क्रीन बंद करेंगे तो वहाँ पे टाइम, बैटरी और साथ में आपको ऐसा जो भी आप, आप अपना नाम लिखते हो तो आपकी स्क्रीन पे ये नाम दिखाई देगा। दोस्तों इस तरह से आप अपना नाम लिख सकते हो।
और यहाँ पे टेक्स्ट का कलर दिया है, आप जो कलर चाहें वो कलर आप सेट कर सकते हो। फ़िलहाल मैं पीला कर देता हूँ। दोस्तों अब मैं आपको दिखाता हूँ अपने स्क्रीन पे। दोस्तों आप अभी मेरे स्क्रीन पे देख रहे हैं किस तरह से कलर दिखाई दे रहा है, किस तरह से सेट हो गया है। तो दोस्तों सेम आपके मोबाइल पे भी ऐसे ही शो करेगा। तो आप एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए और इस तरह से सेटिंग कर लीजिए, फिर आपको अपनी स्क्रीन पे ये सब दिखाई देगा।